नमस्कार दोस्तो आपका बोधबुध स्वागत हैं youtube channel मंडी भाउराजमे में दिनेश्चन पातिदार और स्रीलंका के कोलम्बो का मार्केट के बाजार भाउ देखते हैं वहाँ पर दोस्तों भार्ती प्याज, फाकिस्तान का प्याज और है अन्य देशों का प्याज क्या भाव बिक रहा है इसके साथ आलू के वहां की भाव की रिपोर्ट और जो लाल मिर्ची होती है उसके भाव की पूरी रिपोर्ट देखेंगे तो दोस्तों चलिए सिर्लंका के राजदानी कॉलम्बो में आज का मार्केट क्या रहा है उसकी पूरी रिपोर्ट देखते हैं तो सबसे पहले जानते हैं कि कॉलम्बो मार्केट में प्याज का क्या भाव देखने को मिल रहा है तो भारती प्याज है वो दोस्तो स्री लंकाई मुद्रा के अनुसार 65-70 रुपए प्रती किलोग्राम बिक रहा है दोस्तो स्री लंका की मुद्रा अलग है तो 2.7 स्री लंकाई रुपए के मुकाबले भारती एक रुपए मिलता है यानि कि अपन एक रुपए अगर स्री लंका को देंगे तो स्री लंका अपने को 2 रुपए और 70 पेसे देगा तो महा की मुद्रा थोड़ी डाउन है 2.7 रुपे डाउन हैं इंडिया की मुद्रा के मुकाबले यानि कि इंडिया का एक रुपे अदो हैंगी तो आपको 2 रुपे सित्तर पे से मिलेंगी तो कोलम्ब की दोस्तों आलुक की भाव की बात करें आज की रिपोर्ट है तो पाकिस्तान का आलु वहाँ पर स्रिलंकाई मुद्रा के अनुसार 80 रुपे प्रति किलोग्राम बिक्राएं भारत का जो गुजरात का आलु है वह स्रिलंकाई मुद्रा के अनुसार 70-75 रुपे प्रति किलोग्राम बिक्राएं और भारती कोलार अलु है वो स्रीलंकाई मुद्रा के नुसार 70-80 रुपए प्रती किलोग्राम बिक्रा है बांगलादेश का अलु है स्रीलंकाई मुद्रा के नुसार 70 रुपए प्रती किलोग्राम बिक्रा है दोस्तों ये स्रीलंकाई मुद्रा में बाव है वहां की जो मुद्रा है मैंने उसको यह आपको रेट भी बताती इंडिया की एक रुपए का 2.7 रुपए वहां पर मिलता है तो यह पूरी रेट है स्री लंका ये मुद्रा के अनुसार है क्योंकि कॉलम्बो स्री लंका की राज़दा नहीं है और वहां के मार्केट के आपको मैं पूरी रिपोर्ट बता रहा हूँ तो कॉलंबो में दोस्तों लाल मिर्ची का जो भाव का रिपोर्ट हैं वो हैं आज 20 मार्च 2021 को भरती सुका लाल मिर्ची स्री लंकाई मुद्रा के अनुसार 470 रुपए से 500 रुपए प्रती गिलोग्राम बिक रहें दोस्तों यह सबी जो रेट में बताया है यह आल रेट इन स्री लंकाई करेंसी यानि स्री लंका की करेंसी के अनुसार हैं और वहाँ पर जो सुका लाल मिर्च हैं तीकी मिर्च 470 रुपए से 500 रुपए प्रती गिलोग्राम बिक रहें दोस्तों वीडियो के सिलकी कमेंट्स वोक्ष में जरूर बताये